नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे inductance type pressure transducer की। Inductance क्या होता है? The property of electric conductor और that causes an electromotive force to be generated by a change in the current flowing. कहने का मतलब क्या है कि इलेक्ट्रिकल कंडक्टर की वो प्रॉपर्टी है जो कि बेसिकली इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स को जनरेट करती है due to the change in current flowing, जो करंट फ्लो हो रहा है उसके चेंज की वजह से। जो transducer होता है वो हमारे पास क्या होता है? The transducer basically which converts one form of energy into another energy, या which converts one form of signal to another form of signal, तो वो हमारे पास होंगे transducer. अब हम लोग जो यहाँ पे बात कर रहे हैं वो कर रहे हैं inductance type pressure transducer की। तो प्रेशर की वजह से जो चेंज आएगा उसमें वो हमारा inductance पे क्या इफेक्ट डालेगा, तो उस transducer की बात करेंगे जिसमें प्रेशर की इन्वॉल्वमेंट रहेगी। जैसे एलवीडीटी, एलवीडीटी बेस्ट एग्जांपल है inductance type transducer का, लेकिन उसमें किस तरह का होता है? एलवीडीटी में जो है वो वहां पे जो मेजर करता है वो डिस्प्लेसमेंट को मेजर करता है। उसका भी प्रिंसिपल कुछ इस जैसा ही था, जैसे हमारे पास यहाँ पे ये pressure transducer दिख रहा है, तो वहां पे एलवीडीटी मेजर करता है डिस्प्लेसमेंट को, किस टर्म में? In terms of voltage difference. और वोल्टेज डिफरेंस किसके बीच में? जो दो कॉइल्स हैं, यानी कि प्राइमरी और सेकेंडरी वाली, तो सेकेंडरी की भी दो कॉइल्स, तो जो दो कॉइल्स के बीच का जो डिफरेंस है, जो वोल्टेज का जो डिफरेंस है, तो उसकी सहायता से क्या मेजर करता है एलवीडीटी? डिस्प्लेसमेंट को मेजर करता है। तो ये बेस्ट एग्जांपल है inductance type transducer का एलवीडीटी। कुछ उसी तरह का यहाँ पे हमारे पास क्या है कि ये जो inductance type pressure transducer है, तो इसमें प्रेशर की सहायता से जो चीजें क्या चेंज होंगी, किसके ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा, तो उसके बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहले अगर फिगर पे ध्यान देते हैं तो इसमें सेम मैंने बताया था अब अभी कि प्रिंसिपल जो है वो लगभग आपका एलवीडीटी की तरह ही है, कि एलवीडीटी में भी इसी तरह से दो कॉइल्स होती हैं और एक यहाँ पे प्राइमरी कॉइल है। प्राइमरी कॉइल जो है वहां से वो हम लोग अपना एसी इनपुट कर देते हैं और वो जो एलवीडीटी थी उस एलवीडीटी के अंदर वो व्हीटस्टोन ब्रिज से जुड़ी होती थी। तो सब चीजें कब तक बैलेंस थी कि जब तक ये जो कोर है वो बिल्कुल सेंटर में रहेगी। जब कोर आगे और पीछे डिस्प्लेस होगी, अपनी जगह से डिस्प्लेसमेंट होगी, तो उसकी वजह से जो चेंज आएगा उसकी वजह से व्हीटस्टोन ब्रिज जो था वो डिस्टर्ब होता था। तो वही प्रिंसिपल इसमें यूज हो रहा है।
तो inductance टाइप जो transducer है उसकी जो एप्लीकेशंस है, जैसे ऑटोमेटिक प्रोसेसेस में हम लोग इसको यूज करते हैं, या फिर ट्रैफिक जो लाइट्स हैं उनके लिए इसको यूज करते हैं। तो इस तरह से इसकी वैरायटी ऑफ एप्लीकेशंस है। अब बात करते हैं इस कंप्लीट फिगर की। यहाँ से जब प्रेशर पड़ता है तो वो जो प्रेशर है वो यहाँ पे इस बेलोज पे स्ट्राइक करता है। अब जो बेलोज है ये बेसिकली अलग-अलग टाइप के मटेरियल्स का होता है, वो डिपेंड करता है कि किस तरह की वहाँ पे कंडीशन है हमारी, किस तरह की कंडीशन चाहिए। अब ये मटेरियल टू मटेरियल इसकी स्टीफनेस भी वेरी करती है, तो कंप्रेशन और एक्सपेंशन भी वो उस पर ही डिपेंड करेगा मटेरियल पे। तो इस, इस चीज से ओवरकम होने के लिए हम क्या करते हैं कि मोस्टली एक स्प्रिंग का यूज करते हैं इसके साथ में, ताकि ये आराम से कंप्रेशन और एक्सपेंशन इसका प्रॉपर वे में हो। अब जो ये रॉड है ये डायरेक्टली जो कोर होती है, जैसे आयरन की कोर एलवीडीटी में, तो ये जो कोर है इस कोर के साथ में ये कनेक्ट रहेगी, तो ये इसको फॉरवर्ड और बैकवर्ड करने में मदद करेगी। अब यहाँ पे जो दो सेकेंडरी कॉइल है, जब ये कोर बिल्कुल सेंटर में रहेगी, जैसे इस तरह इस कंडीशन में दिख रही है, तो सब कुछ इक्वल रहेगा और वहां पे कोई भी सप्लाई पास नहीं होगी। सप्लाई पास से मीनिंग क्या है यहाँ पे कि जो नेट इंड्यूस्ड वोल्टेज रहेगी जो प्रत्येक जो आउटसाइड कॉइल्स में वो बिल्कुल इक्वल रहेगी। यदि जो कोर है वो शिफ्ट हो जाएगी प्रेशर वेरिएशन की वजह से, जब प्रेशर का वेरिएशन होगा और उस वेरिएशन की वजह से ये कोर जो है वो शिफ्ट होगी, तो जो इंड्यूस्ड वोल्टेज है वो क्या हो जाएगी, अनबैलेंस हो जाएगी। और जो डिफरेंस रहेगा इन दो के बीच में जो वोल्टेज का, वो क्या होगा, मेजर्ड कर लेंगे, और वो जो मेजर्ड है that is proportional to change in the applied pressure. तो मतलब जो चेंज इन प्रेशर हो रहा है तो उसके बेसिस पे हम जो मेजर कर रहे हैं तो वो उसके प्रोपोर्शनल रहेगी। तो ये इस प्रिंसिपल पे काम करता है inductance type transducer. बिल्कुल मैंने बताया एलवीडीटी की तरह ही होता है। तो थैंक यू दोस्तों inductance type transducer देखने के लिए, और जो मोर videos हैं वो आपको मोस्टली डिस्क्रिप्शन बॉक्सेस में मिल जाएंगे। थैंक यू दोस्तों।